हेलो दोस्तों, I will study में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि हर एक टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ सके और क्लियर रहे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, दोस्तों अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और दोस्तों इस रेड वाले बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल के बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिए।
दोस्तों hindi NCERT class 12th का ये वीडियो है मुहावरे। दोस्तों अगर आप कहीं भी मुहावरे लिखते हैं तो ऐसे ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं, देख लेते हैं कि मुहावरे कैसे लिखते हैं और इसको किस तरह तरीके से लिखते हैं। दोस्तों कई बार होता है कि कुछ बच्चे इस प्रकार से लिख देते हैं, यहाँ पे देखिए कैसे लिखा गया है, मैं वो सब आपको बताने वाला हूँ आपको वीडियो अच्छे से। तो पहले हम लोग देख लेते हैं ये क्या है। दोस्तों इसमें कुल छह मुहावरे हैं जो अति महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिएगा ये वीडियो, पूरा स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछता है, ठीक है। यहाँ पे नौवा देख सकते हैं प्रश्न क्या पूछा है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पे वाक्य में प्रयोग कीजिए, ठीक है, ये वाला चीज है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे लिखना है और कैसे वाक्य में प्रयोग करना है, ओके। अर्थ लिखना भी है और वाक्य में प्रयोग। कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट लिखते हैं तो वाक्य में प्रयोग और अर्थ दोनों एक ही में लिख देते हैं, ठीक है। तो एग्जामिनर इस पर नंबर एक या दो नंबर कम कर देता है, ठीक है। दो नंबर में तो पूछता ही है, मतलब कुछ नंबर या तो फिर देते ही नहीं है सब, या फिर काट देते हैं सब। तो आपको मैं बताने वाला हूँ किस तरह से लिखना है, ठीक है। जैसा कि दोस्तों इसमें देख सकते हैं, ईद का चांद होना, अपने पैरों पे खड़ा होना। दोस्तों मुहावरे और लोकोक्तियाँ में अंतर यही होता है कि मुहावरे में अंत में ना शब्द आता है, ना। इसमें दोस्तों चारों का चारों मुहावरा है आपका, कोई लोकोक्तियाँ नहीं है इसमें। यहाँ पे चारों का चारों मुहावरा है, ठीक है। तो दोस्तों मुहावरे में ना शब्द जरूर आता है, ठीक है, और लोकोक्तियाँ में वो शब्द नहीं आता है, ना नहीं आता है, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं पहला मुहावरा हम लोग का किस प्रकार है। दोस्तों जैसे कि उसमें प्रश्न संख्या नौ था, ठीक है। तो नौ का अगर मान लीजिए हमने पहला लिखा है अपना उल्लू सीधा करना, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न ऐसे देगा, दे देगा प्रश्न नौ जैसे लिखा था यहाँ पे कि वाक्य में प्रयोग कीजिए, शब्द का अर्थ दीजिए, ठीक है। अब वैसे ही दे देगा क ख ग घ, चाहे रोमन अंक में वन टू थ्री जैसे भी दे दे, ठीक है। तो आपको सबसे पहले हेडिंग डाल देना है प्रश्न संख्या, मान लीजिए नौ था तो या फिर नौ भी डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे नौ, नौ के उत्तर, ठीक है, नौ के उत्तर डाल दिए। अब आपको सिंपली यहाँ पे क लिखना है, ठीक है, क, ठीक है, अपना उल्लू सीधा करना, ठीक है।
अब इसका डैश मारकर आप अर्थ भी लिख सकते हैं, यहाँ पे अर्थ, स्वार्थ सीधा करना, ठीक है। अब लिखेंगे आप हेडिंग, वाक्य में प्रयोग। देखिए दोस्तों ऐसे ही लिखना है, ठीक है। आजकल नेता लोग वोट के लिए खुशामद करके अपना उल्लू सीधा करते हैं। तो दोस्तों ये हो गया पहला, ठीक है। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा, अपने जो टेलीग्राम चैनल है ग्रुप वाला, उसमें मैं यह पोस्ट डाल दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। इसको मन करे तो डाउनलोड भी कर लीजिएगा, ठीक है। वरना वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे दूसरा है, ठीक है, यहाँ पे दूसरा है ख, तो फिर ऐसे ही ख डालेंगे। दो लिखना होता है, चार ठो देता है, ठीक है फ्रेंड, चार देता है जिसमें से दो लिखना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है अपना पैरों पे खड़ा होना, ठीक है। तो फिर इसका हम लोग डालेंगे स्वावलंबी होना, ठीक है। तो फिर वाक्य में प्रयोग हेडिंग डालेंगे, जब तक लड़का अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो होगा तब तक उसकी शादी नहीं होगी। दोस्तों मुहावरा मतलब आपको उसका सिर्फ अर्थ याद होना चाहिए, ठीक है। बाकी तो आप इसका वाक्य में प्रयोग तो आप दिमाग से बना ही देंगे, ठीक है। कैसा भी वाक्य हो, बस ये शब्द आना चाहिए, ठीक है। और वाक्य पे बैठना चाहिए, जैसा कि यहाँ पे अपने पैरों पे खड़ा होना, जब तक लड़का अपने पैरों पे खड़ा नहीं होगा मैं उसकी शादी ही नहीं करूंगा, ये चीज है, ठीक है। अब ईद का चांद होना, ठीक है। तो देखिए दोस्तों लड़के गलती ऐसे ही करते हैं सब। यहाँ पे जैसे कि एक लिखा हूँ, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक मैं लिखा हूँ, और इसमें और इसमें देखिए क्या अंतर है। ये देखने में अच्छा भी लग रहा है और ये देखने में लग रहा है कि बस एक ही लाइन में इसको घसीट दिया गया है। ईद का चांद होना, अधिक दिनों में दिखाई देना, ठीक है। फिर डैश डाला हूँ, फिर यहाँ पे लिखा हूँ भाई विपिन जब से तुम इंजीनियर बने हो ईद का चांद हो गए हो। तो ठीक है दोस्तों, तो ये गलतियां आप मत कीजिएगा, ठीक है। आपको सिर्फ ऐसे लिखना है, ठीक है, ये चीज आपको नहीं करनी है। आप एक सेकेंड दो सेकेंड लेट लिखिएगा, बट हेडिंग डाल के ऐसे जब लिखेंगे ना तो एग्जामिनर देखेगा तो खुश हो जाएगा, आपको पट्ट से एक नंबर इस पर और एक नंबर इस पर दे देगा, दो नंबर आप पा जाएंगे, ठीक है। तो आइए एक बार और इधर भी देख लेते हैं। जैसे कि देखिए दोस्तों ऐसे भी लिखा हूं, तो आप ऐसे भी मत लिखिएगा, ठीक है। आप जो भी लिखिएगा मैं बता रहा हूं वैसे ही लिखिएगा, वाक्य में प्रयोग हेडिंग डाल के भी लिखिएगा, ठीक है। जैसे ऊंट के मुंह में जीरा, अति अल्प साधन, ठीक है। गुजरात की प्रकृति आपदा से पीड़ित जनता के लिए दो चार लाख रुपए की आर्थिक सहायता को ऊंट के मुंह में जीरे के समान है, ठीक है दोस्तों। जैसे नेताओं के लिए अगर कोई शहर में भूखा मर रहा है तो नेताओं के लिए दो चार लाख तो आम बात है दोस्तों, क्योंकि वो तो करोड़ों में खेलते हैं सब, अरबों में करोड़ों में, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों पांचवा प्रश्न है, एक अनार सौ बीमार, ठीक है। तो दोस्तों ये लोकोक्तियां हैं, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें ना नहीं आया, ठीक है।
और इसको मुहावरे में भी ले लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया एक वस्तु को पाने के लिए बहुत लोगों का प्रयास करना, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आता है, ठीक है, ऐसे आपको लिख लेना है, ठीक है। तो जबकि आप ऐसे लिखते हैं तो ये थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। अगर आप ऐसे लिखते हैं, यहाँ पे देखिए एक और लिखा हूँ लास्ट में एकदम अच्छे से, ताकि आपको पूरा का पूरा समझ में आ सके, ठीक है। दांत तले उंगली दबाना, चकित रह जाना, वाक्य में प्रयोग, ठीक है। देखिए कैसे लिखा गया है। अजंता एलोरा की गुफाओं को देखकर दर्शकगण दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। ओके फ्रेंड, तो दोस्तों आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है। आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों अगर आपको नोट्स चाहिए फिजिक्स और केमिस्ट्री की, ठीक है, तो आप जो स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है नंबर, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सअप नंबर पे।
Thanks for watching दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि और भी स्टूडेंट को पता चल सके इस साल के महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।